हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका फिर से एक नए market analysis वीडियो में। तो दोस्तों अभी आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमारा क्या व्यू रहेगा, कहाँ पे हम बायो सेलिंग का प्लानिंग बना सकते हैं, तो वो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो कल डेट हो रहा है 21 सितंबर और निफ्टी का वीकली एक्सपायरी डे रहेगा कल। आज बैंक निफ्टी का था वीकली एक्सपायरी डे। तो चलिए अभी चार्ट की ओर चलते हैं और आज का market analysis वीडियो स्टार्ट करते हैं।
यह वीडियो केवल स्टॉक, निवेश और रणनीतियों से संबंधित और सामान्य जानकारी का विश्लेषण, सीखने और चर्चा करने के लिए है। मैं आपके लाभ या हानि के लिए जिम्मेदार नहीं हूं। कृपया निवेश करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लें।
तो यहाँ पर देखो आपके सामने nifty 50 का चार्ट 15 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर लगा हुआ है। सबसे पहले हम बात कर ले कि आज के ट्रेडिंग सेशंस में यहाँ पर हमें क्या देखने को मिला, हमारा यहाँ पर क्या व्यू था। तो व्यू तो देखो सबसे पहले अगर आपको पता होगा, मतलब आपने अगर वीडियो देखा होगा तो आपको भी पता होगा कि हम यहाँ पर क्या व्यू लेके गए थे, मतलब क्या डेटा पॉइंट्स यहाँ पर, क्या मार्केट का स्ट्रक्चर हमने यहाँ पर देखा है ना, कि उसके ऊपर से हमें यहाँ पर क्या लग रहा था और मार्केट में आज क्या देखने को मिला। वो अगर आपने पुराने वीडियो हमारे अगर रेगुलर्स market analysis वीडियो आप अगर देखते होगे तो आपको फिर पता होगा, क्योंकि यहाँ पर देखो वो मेरे ख्याल से मुझे आ, साबित करने की ज़रूरत नहीं है। देखो मैंने यहाँ पर ये कहा था और मार्केट में ये हो गया, हमने इतना बड़ा प्रॉफिट आपको करवा दिया। ये नहीं करना है, मेरे को कोई कोर्स यहाँ पर बेचना नहीं है। बाकी जो लर्निंग्स आपको उसमें दी थी मैंने आपको बहुत सारे पॉइंट्स, मतलब अभी चार्ट पैटर्न स्ट्रक्चर कैसे वर्क करता है उसके हिसाब से हमें यहाँ पर क्या मोमेंटम देखने को मिल सकता है वो यहाँ पर हमें देखने को मिला। दूसरा यहाँ पर क्या है, आपको कुछ मतलब यहाँ पर ये डॉलर इंडेक्स है, मतलब यूएसडी आईएनआर है, यूके क्रूड ऑयल है हमारा, ये डाउ जोन्स, ये सब कुछ मैंने आपको मतलब उसका भी समझाते हुए आपको यहाँ पर व्यू बताया था कि क्या यहाँ पर हो सकता है। तीसरा यहाँ पर क्या है, कुछ न्यूज बेसिस, जैसे कि आज एच डी एफ सी का भी न्यूज़ था तो उसके चलते भी हमें यहाँ पर एक फॉल देखने को मिला। मतलब एक बहुत सारे मल्टीपल रीज़न थे मार्केट में, वैसे तो आना ही था मार्केट को यहाँ पर नीचे। मैंने आपको कई बार पहले भी कह चुका है कि मार्केट जो भी यहाँ पर एक्शंस लेगा वो सीधे अपने ऊपर नहीं लेगा, वो मतलब वो समझ लो मैंने आपको कई बार एक कहावत यहाँ पर सुनाई हुई है कि मार्केट जो है दूसरों के कंधे पे गोल मतलब बंदूक रख के गोली चलाता है, मतलब अपना नाम नहीं आना चाहिए। जैसे कि माहौल तो कब से यहाँ पर बना हुआ था नीचे जाने का।
परंतु क्या करे भैया, किसका नाम दे। अभी ये डॉलर क्रूड ऑयल भी अभी ये 94 93 ये कुछ मतलब खास नहीं कहते कि मार्केट को ये गिरा सकते हैं यहाँ पर, अभी फ़िलहाल कुछ नहीं है ये, परंतु इसका इम्पैक्ट धीरे धीरे करके हमें लंबे समय के बाद यहाँ पर पड़ता है। ये मैं आपको रेगुलर क्यों बताता हूँ कि इसके ऊपर नज़र रखो, मतलब कि क्या है अपसाइड लिमिटेड है, या तो फिर यूँ समझ लो कि आपको मतलब वो मोमेंटम जो आप सपने देखते हो वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो एक थोड़ा सा मतलब आप एक सावचेती मतलब एक वो कहते हैं ना कि सेफ यहाँ पर ट्रेडिंग प्लानिंग करो उसके लिए ये। बाकी डॉलर्स यहाँ पर है, डॉलर्स यहाँ पर हमें इम्पेक्ट दे रहा है, देख भी रहे हो आप। वैसे भी यहाँ पर यूएसडी आईएनआर हमारा थर्टी मतलब एटी थ्री के आसपास घूम रहा है, तो वो रुपया भी वीक है, तो आ, आपको उतना भी बड़ा मतलब कि रातों रात डबल या तीन चार गुना आपको कर देगा, ऐसा मोमेंट देखने को मिल जाएगा अपसाइड। तो ये बहुत सारे यहाँ पर रीजन्स बनते हैं। बाकी दूसरे ग्लोबली भी अगर सेंटीमेंट वहाँ पर देखे यूएस मार्केट के और भी मार्केट के, तो वहाँ पर भी आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है। आज के दिन अगर देखें तो मतलब ग्रीन में यहाँ पर है कुछ, मतलब वो अभी फेड का भी रिपोर्ट्स आने वाला है, तो थोड़ा सा देखते हैं अभी क्या है उनका। हालांकि मेरे को इस समय समझ में नहीं आता फेड वेड का, है ना, फिर भी उसका भी हमें इम्पेक्ट आने वाले दिन में हमें देखने को मिल सकता है, कल परसों या जो भी जो भी मतलब अभी आंकड़े नंबर आते तो उसके ऊपर भी आप नज़र रखना, क्योंकि ये जो न्यूज़ बेसिस मोमेंटम है ना वो आपको एक दिन मतलब इंट्राडे अच्छा मोमेंटम देख देखने को मिलता है, आपको अच्छा मोमेंट वो देख के चला जाता है जो भी न्यूज़ है। जैसे कि आज का अगर बात करें तो एच डी एफ सी ने मतलब कंटिन्यूएशन कंटिन्यू करने के लिए बहुत ही अच्छा मतलब इसका योगदान रहा है H D F C bank का। वो मेरे ख्याल से कुछ साढ़े तीन चार परसेंट के आसपास गिरा था H D F C bank, नहीं तो मेरे ख्याल से मतलब इतने बड़े मतलब इतना बड़ा गैप डाउन नहीं होता, फॉल तो आता ज़रूर परंतु गैप डाउन मेरे ख्याल से इतना बड़ा नहीं आ, होता। और आ, बाकी तो कुछ खास है नहीं। अभी देखो कल क्या प्लानिंग करना है उसके ऊपर हम यहाँ पर देख ले। तो प्लानिंग व्यू अभी फ़िलहाल देखो यहाँ पर बुलिश या बेरिश बनाने का अभी फ़िलहाल अभी थोड़ा सा इग्नोर कर देंगे, जैसे कि हम तीन दिन से यहाँ पर न्यूट्रल लेके आ रहे हैं, हालांकि न्यूट्रल तो नहीं है, न्यूट्रल कहने का थोड़ा सा मतलब वो है, परंतु व्यू क्या है, परंतु अभी इसको हम न्यूट्रल लेके चलेंगे। हालांकि दो दिन अगर आपको पता होगा कि बातों के ऊपर से ही आपको पता चल गया होगा कि हम थोड़ा सा नेगेटिव व्यू नेगेटिव व्यू वैसे भी मैं आपको दो दिन से लगातार कह रहा था कि अगर डाउन साइड मोमेंटम आपको देखने को मिलता है तो वहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा देना, तो वो था। परंतु अभी आज की अगर बात करें न्यूट्रल व्यू लेके जा, जाना चाहूँगा, क्योंकि अभी हम आ, उस पॉइंट पे यहाँ पर आके खड़े हैं। कौन से पॉइंट से कि यहाँ से हम डाउन ट्रेंड मतलब शॉर्ट टर्म डाउन ट्रेंड यहाँ पर शुरुआत कर सकते हैं। और दूसरा क्या है, यहाँ से अभी जो हमारा अप ट्रेंड चालू है उसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं। मतलब ये एक बॉर्डर एरिया है, इसको हम यहाँ पर कह सकते हैं। एक एरिया मतलब एक रेंज यहाँ पर है हमारे पास, वो मैं यहाँ पर अगर आपको बता दूँ कि क्या है, कि कैसे हम यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। तो देखो मैं इसको थोड़ा सा वन आवर टाइम फ्रेम पे लेके जाऊँ कि क्योंकि आपको नॉइज़ यहाँ पर थोड़ा सी कम देखने को मिले। तो देखो अभी क्या है, यहाँ पर रेंज की मैं यहाँ पर बात कर रहा था। रेंज मतलब यहाँ पर एक तो करंट पॉइंट यहाँ पर जो जहाँ पे अभी मार्केट ने क्लोजिंग दी है, मतलब वहाँ से अगर 50 पॉइंट 850 का यहाँ पर पकड़ के चल सकते हैं कि इमीडिएट सपोर्ट हमारा यहाँ पर कौन सा रहेगा 850 का। मतलब क्यों यहाँ पर अगर देखें तो गैप अप ओपनिंग के बाद मतलब मार्केट यहाँ से ऊपर मतलब कंटिन्यू कर रहा था, तो अभी गैप अप वाला लेवल है तो एक इंपॉर्टेंट वैसे भी यहाँ पर देखें तो जिगजैग के बाद हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिला। मतलब ये 850 का हमारे पास इमीडिएट सपोर्ट रहेगा यहाँ पर, समझो ना कि हो सकता है कि 850 के बाद हमें फिर से बाउंस देखने को मिल सकता है, ठीक है। दूसरा क्या है, यहाँ पर इमीडिएट रेसिस्टेंट मतलब एक आपको रेंज यहाँ पर देखने को, मैं आपको रेंज यहाँ पर बता रहा हूँ कि ये 20,050 का रेंज हमारे पास रहेगा। आ, मतलब इसके बाहर ही आपको किसी ट्रेंड कंटिन्यूएशन देखने को मिल सकता है। मतलब ट्रेंड कंटिन्यूएशन मतलब अगर आपको डाउन ट्रेंड कंटिन्यू चाहिए तो 850 के बाद ही आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर आपको अच्छी स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी उस ट्रेंड में। अभी वो चाहे डाउन ट्रेंड हो, अभी अब चाहे वो अप ट्रेंड हो, तो आपको वो 20,050 मतलब वो राउंड नंबर ऑफ 20,000 भी यहाँ पर आप पकड़ के चल सकते हो कि 20,000 के बाद आपको अपसाइड में स्ट्रेंथ देखने को मिल सकती है। तो ये रेंज हमारे पास रहेगी। बाकी इसके अंदर क्या है, इसके अंदर मार्केट कहाँ पे ओपन होता है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, समझ रहे हो ना। तो ये यहाँ पर हमारे पास रहेगा, क्योंकि देखो यहाँ पर अभी मैं आपको स्ट्रक्चर समझाऊँ कि मैंने आपको ये रेंज क्यों ऐसा दिया, ये लेवल्स मैंने यहाँ पर ये क्यों दिया। तो देखो एक तो आ, मार्केट को अगर डाउन ट्रेंड यहाँ से चेंज करना है, हालांकि यहाँ पर अगर देखें तो लिए स्विंग लो ये सब तो यहाँ पर ब्रेक कर चुका है छोटे टाइम फ्रेम पे, अगर वन आवर पे देखें। अगर इसको डाउन ट्रेंड इसको कंटिन्यू करना है शॉर्ट टर्म ट्रेड, अभी इसको और आगे नीचे जाना है तो एक बाउंस की इसके लिए आवश्यकता रहेगी। मतलब स्ट्रक्चर क्या है, मार्केट कभी भी एक सीधी लाइन में यहाँ पर नहीं चलता है। मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि मार्केट देखो यहाँ पर एक हायर हाई हायर लो चल रहा था, तभी इसने लेटेस्ट स्विंग लो ब्रेक करके यहाँ पर नीचे आ गया, इसने एक हाँ मतलब यहाँ पर क्लोजिंग दी है। तो अभी इसको आगे और कंटिन्यू करना है तो इसको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रक्चर मतलब ये सीधी लाइन में तो यहाँ से ऐसा तो है नहीं कि ये सीधा यहाँ पर नीचे चला जाएगा, उसको जहाँ तक जाना है वहाँ तक। तो ये क्या करेगा, हाई लो हाई लो मतलब lower low lower high formation बनाता हुआ नीचे जा सकता है। तो मतलब मान लो कि अगर बाउंस आता है, इसको अगर नीचे जाना है तो ये हो सकता है अगर बाउंस आता है तो हमें ट्वेंटी थाउजेंड, ये जो भी लेवल्स है यहाँ पर twenty thousand, twenty thousand round number से लेकर ट्वेंटी फिफ्टी मतलब ये जो है यहाँ से हो सकता है एक स्विंग हाई मतलब एक लोअर हाई यहाँ से बनाते हुए ये फिर से एक सेलिंग प्रेशर भी हमें यहाँ पर बनता हुआ देखने को मिल सकता है। मतलब ट्वेंटी थाउजेंड तक जो भी बाउंस आ रहा है हो सकता है वो सेल भी यहाँ पर हो सकता है। मतलब स्ट्रक्चर के मुताबिक, स्ट्रक्चर आप समझ लो ना कि मार्केट को अगर यहाँ से ये नीचे जाना है, यहाँ पर अगर मान लो इसने ये नीचे आया, यहाँ से हो सकता है एक लोअर हाई बनाते हुए आगे ये कंटिन्यू कर सकता है। हो सकता है फिर से हमें टू हंड्रेड तक मतलब ये यहाँ से हो सकता है, फिर ऐसे भी आ, ये भी हो सकता है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि अगर मान लो कि इसको अभी अपसाइड कंटिन्यू करना है तो यहाँ से ये हो सकता है, मान लो कि अभी यहाँ पर इमीडिएट सपोर्ट एट फिफ्टी पे है तो ये भी यहाँ पर हो सकता है मान लो एक गैप अभी इतना सेलिंग प्रेशर आया, हो सकता है कि कल हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल सकती है या साइडवेज ओपनिंग देखने को मिल सकती है। अगर यहीं कहीं मार्केट ओपन हुआ सीधा मान लो कि प्रॉफिट मार्केट यहाँ से बाउंस करता है या ऊपर जाता है, हो सकता है कि यहाँ पर एक हमें बाउंस देखने को मिला, या तो फिर यहाँ से एक डबल बॉटम या कुछ भी, अगर इसको ऊपर जाना है तो ये भी एक परफेक्ट लेवल रहेगा। क्योंकि यहाँ पर अगर देखो आ, मैं आपको दिखाऊँ प्रीवियस लेवल, तो आप अगर यहाँ पर देखोगे तो ये जो पॉइंट्स है हमारा, जो अगर डेली टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके जाऊँ, यहाँ पर मैंने आपको अगर याद हो तो आपको पहले बताया था कि अप ट्रेंड मतलब जो स्विंग हाई इसने ये ब्रेक करके फिर ऊपर गया था, तो हमें हो सकता है यहाँ से मतलब अप ट्रेंड की कंटिन्यूएशन भी देखने को मिल सकती है। तो ये वही पॉइंट है हमारा, तो ये बाउंस आने का चांस भी यहाँ से भी ज़्यादा है। और अगर इसको डाउन जाना है तो ये भी लेवल जो ये जोन आपको मैंने बताया ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी से लेके ये twenty thousand nine hundred eight fifty का मतलब ninety thousand eight fifty nine hundred से ये जोन हमारे पास रहेगा। थोड़ा सा इनडिसिसिव जोन रहेगा कि अभी यहाँ पर आपको सेलिंग प्रेशर भी बनता हुआ देखने को मिल सकता है, या तो फिर यहाँ से और बायर्स की एंट्री होगी। और बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर अभी फ़िलहाल क्लोजिंग ऐसी जगह यहाँ पर हुई है तो जहाँ पे हम एक ट्रेंड कंफर्मेशन नहीं कर पाते। हालांकि अगर देखें तो कोई मतलब मेजर सपोर्ट हमारा ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, तो हालांकि अभी भी तो है बुलिश ही मार्केट डेली टाइम फ्रेम अगर बड़े टाइम फ्रेम पे देखें, परंतु यहाँ पर हमारा इंट्राडे ट्रेड नहीं बनता है तो हमें छोटे टाइम फ्रेम पे ही यहाँ पर देखना होगा। दूसरा यहाँ पर क्या है रीजन, अगर दूसरा रीजन में अगर आपको यहाँ पर हम देखें वो भी मेरे ख्याल से मिल जाएगा इसको फिबोनाची, मतलब जो यहाँ पर हमारा लेटेस्ट स्विंग लो है यहाँ पर, यहाँ से अगर मैं फिब रिट्रेसमेंट को अगर मैं यहाँ से इस इसको मैं नीचे से ऊपर अगर खींचूँ तो देखो जो अप ट्रेंड मतलब मार्केट अगर आपको पता होगा कि मतलब जो भी जिगजैग मूवमेंट में यहाँ पर चलता है, तो ये जो भी स्ट्रॉन्ग यहाँ से अप मूव यहाँ पर आया तो उसका एक रिट्रेसमेंट हमें यहाँ पर चाहिए था। वैसे भी हमारा पहला प्लानिंग क्या था, एक रिट्रेसमेंट का, प्रॉफिट बुकिंग का, पुल बैक आना चाहिए, उसी का ही प्लानिंग था। अगर आपने पिछले वीडियो देखा होगा तो मैंने वहाँ पे क्लियरली साफ बोला था कि ये हमारा प्रॉफिट बुकिंग एरिया रहेगा और अभी जो भी हमारा यहाँ पर व्यू रहेगा, जो भी यहाँ पर माहौल रहेगा, एक जो अप ट्रेंड यहाँ पर चालू है उसका प्रॉफिट बुकिंग कहो या आपको पुल बैक, मतलब जो भी यहाँ पर स्ट्रक्चर बनता है मार्केट का, high low high low lower high higher low, उसके हिसाब से मार्केट को यहाँ से एक नीचे जाना चाहिए, एक प्रॉफिट बुकिंग आना चाहिए, पुल बैक आना चाहिए। तो वो यहाँ पर अभी पहले स्टेप हमारा कंप्लीट हुआ है। अगर इसको कंटिन्यू करना है तो इसको ये लो ब्रेक करना होगा बड़े टाइम फ्रेम के मुताबिक, ये लेवल इसको ब्रेक करना होगा 850 का। तो अभी आ, मतलब वो तो डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये 850 का मेन सपोर्ट है। अगर ब्रेकडाउन हुआ तो वहाँ पे हमें डाउन ट्रेंड कंटिन्यू देखने को मिलेगा। परंतु अगर छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पर अगर देखें तो वहाँ पर भी कुछ और स्ट्रक्चर बन रहे होंगे कहीं किसी का, मतलब जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा हुआ है कि छोटे टाइम फ्रेम से लेके बड़े टाइम फ्रेम पर हर एक स्टेप पे यहाँ पर हमें मतलब वो विजुअलाइज यहाँ पर करना होता है कि कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग, कहाँ पे रिवर्सल देखने को मिलेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए हर एक टाइम फ्रेम पे यहाँ पर नज़र रखनी होगी। जैसे कि हमने डेली टाइम फ्रेम पे देखा तो उसके हिसाब से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल था, यहाँ से हमें आ, उसके हिसाब से अगर अप ट्रेंड भी मतलब देखने को मिल सकता है तो ये हो सकता है ये हमारा रिवर्सल पॉइंट भी यहाँ से बन सकता है। तो हमारा पहला व्यू क्या रहेगा, जैसे कि मैंने कहा अगर 850 का लेवल्स पे सपोर्ट लेता है तो वहाँ से हमें हो सकता है अगर मान लो कि गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला 850 के आसपास, अगर आपको कोई डबल बॉटम या कोई भी पॉजिटिव कैंडलस्टिक्स पैटर्न देखने को मिला, चार्ट पैटर्न देखने को मिला, तो आप उसको बाय के लिए लेके चल सकते हो। ट्वेंटी थाउजेंड तक हमारा ट्रेड प्लान रहेगा। वहाँ पर पहले एक बार फुल प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, अगर वहाँ से अगर उसको ब्रेक करके आगे निकलता है ट्वेंटी थाउजेंड से आगे तो हम वहाँ पे आगे कंटिन्यू करेंगे, नई फ्रेश पोजीशंस बनाएंगे या तो फिर हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आगे कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो ये सेटअप रहेगा। ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर आप पचास पचास पॉइंट ट्रेल करते चले जाओ, ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी, फिर वन हंड्रेड, वन फिफ्टी, ऐसे आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आगे टारगेट अचीव करने हैं। ट्वेंटी थाउजेंड एक हमारा रिवर्सल पॉइंट भी यहाँ पर रहेगा। अगर मान लो यहाँ से ओपन होके ये ट्वेंटी थाउजेंड का है तो हो सकता है वहाँ से हमें फिर से सेलिंग भी देखने को मिल सकती है। तो अगर मान लो यहीं कहीं मार्केट ओपन हो, आपने बाय किया तो ट्वेंटी थाउजेंड हमारा रहेगा पहले फुल प्रॉफिट बुकिंग का एरिया, समझ गए। अगर मान लो कि गैप अप ओपनिंग देखने को मिल गया ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास यहाँ यहीं कहीं भी, तो हो सकता है हमें वहाँ से फिर सेलिंग प्रेशर आता हुआ बनता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास है वहीं कहीं मतलब मार्केट ओपनिंग देखने को मिली तो मतलब वहीं आप पंद्रह मिनट या आधा घंटा ये रेंज या तो फिर आज का दिन का लो भी आप पकड़ के चल सकते हो। यहाँ से अगर मतलब ब्रेक डाउन करता है तो आप उसको सेलिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। टारगेट क्या रहेगा हमारे पास, पचास पचास पॉइंट, मतलब नाइन हंड्रेड के बाद हम एट फिफ्टी, एट हंड्रेड ऐसे सेवन फिफ्टी, सेवन हंड्रेड और टू हंड्रेड तक हमारा फिलहाल अभी रेंज यहाँ पर रहेगा। यहाँ पर अगर देखें तो टू हंड्रेड ई एम ए भी देखने को मिल रहा है और उसी के साथ साथ यहाँ पर फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट, मतलब जो भी यहाँ पर अपमूव आया है उसका फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट। अगर आपको रिट्रेसमेंट के एरिया जो लेवल अगर पता होगा तो ये थर्टी एट परसेंट मैंने आपको जैसे कि मैंने कहा ना कि ये जो रेंज यहाँ पर बना है ट्वेंटी थाउजेंड से लेके ये एट फिफ्टी वाला एरिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक इंडिसेसिव एरिया रहेगा कि यहाँ से अप ट्रेंड भी कंटिन्यू हो सकता है, यहाँ से डाउन ट्रेंड भी कंटिन्यूएशन हो सकता है। किसके चलते का, इसी के चलते कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो थर्टी एट परसेंट का रिट्रेसमेंट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, तो उसी के चलते हमें यहाँ से अप मूव भी कंटिन्यू देखने को मिल सकता है। अभी यहाँ से अगर मैं ऊपर से नीचे की अगर मान लो कि ये डाउन ट्रेंड यहाँ पर शुरुआत हो रही है तो इसका रिट्रेसमेंट कहाँ तक आ सकता है, तो वो भी मेरे ख्याल से ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास ही यहाँ पर बैठना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो, तो थर्टी एट परसेंट का रिट्रेसमेंट ट्वेंटी थाउजेंड पे ही यहाँ पर बैठ रहा है, तो हो सकता है ये जो भी डाउन ट्रेंड यहाँ पर शुरुआत हो रहा है तो यहाँ पर ये मतलब ये ब्रेकडाउन, रिट्रेस्ट और कंटिन्यू ऐसा भी यहाँ पर हो सकता है। तो ये बहुत सारे रीज़न है, तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे ट्रेड प्लान करना है। आपको देखो मैंने आपको ये दिमाग में फिट नहीं करवाया कि इसके ब्रेकडाउन पे हमें कॉल बाय मतलब पुट बाय करनी है या इसके ऊपर हमें कॉल बाय करनी। आपको मैंने सिंपली स्ट्रक्चर समझाया क्यों ये ऐसे बाय करना है, क्यों सेल करना है, वो आपके उसके सारे मैंने यहाँ पर रीजन करना मतलब आपको मैंने समझाया है ना कि ये ये स्ट्रक्चर के चलते ये ये यहाँ पर ये लेवल बैठ रहा है फिर रिट्रेसमेंट का, यहाँ पर ये ईएमए भी यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैंने आपको कल भी कहा था कि ये जो हमारा ईएमए जो एक सेटअप मैंने यहाँ पर बना है वो परफेक्टली एकदम प्राइस एक्शन के हिसाब से आ, मतलब वो साथ साथ ही वहाँ पर चलता है और आपको एक कॉन्फिडेंस आपका यहाँ पर बूस्ट करने में हेल्प करता है। जैसे कि मैंने कल कहा कि अगर ये कोई भी लेवल ब्रेकडाउन होता है तो आपको ये चलिए अभी वो अगर आपने देखा होगा पता होगा, और फिर अभी फालतू में बकवास करके यहाँ पर वीडियो को और लंबा करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये रहेगा सेटअप बैंक सॉरी निफ्टी में। अभी आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे यहाँ पर हम बाय सेल की प्लानिंग कर सकते हैं। इमीडिएट रेसिस्टेंट ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड तक का कोई भी बाउंस हमारा सेल हो सकता है। एट फिफ्टी ब्रेकडाउन हुआ तो वहाँ पे हम सेल साइड के लिए और कंटिन्यू कर सकते हैं। सेवन हंड्रेड तक हमारा रेंज रहेगा यहाँ पर, समझ लो ना कि अगर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है अगर आज की तरह तो फिर से हमें हो सकता है बाउंस देखने को मिल सकता है। वो क्यों, प्रॉफिट बुकिंग, यहाँ पर कोई सेल करके बैठा है।
समझ रहे हो, कोई पुट बाय करके गया होगा, कोई कॉल राइटिंग करके गया होगा। वैसे भी आज इतना इतना बड़ा आ, क्या कहते हैं गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, तो अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट बन रहा होगा। अगर कल भी आ, वो गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है तो हमें प्रॉफिट बुकिंग या शॉर्ट कवरिंग जो भी यहाँ पर माहौल देखने को मिल सकता है। या तो फिर मान लो कि सीधा गैप अप ओपन हुआ और ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर अगर ये सस्टेन करने लगता है तो भी हमें एक अप मूव अच्छा खासा वहाँ पे देखने को मिल सकता है शॉर्ट कवरिंग के चलते। तो ये आ, मतलब रहेगा, आ, बाकी आपको समझ में आ गया होगा। अभी बैंक निफ्टी की अगर बात करें तो बैंक निफ्टी में भी देखो सेम वैसा ही स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है। अगर दोनों कल साथ में एक ही साथ यहाँ पर चलते तो आपको अच्छा मूव यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अभी जो भी हमने निफ्टी में वो लगाए फिब रिट्रेसमेंट हो या जो भी स्ट्रक्चर का हमने प्लानिंग किया, जो भी ई में आपको मैंने बताया, वो सेम बैंक निफ्टी में यहाँ पर बनेगा, क्योंकि अभी देखेंगे स्ट्रक्चर फॉर्मेशन दोनों का ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अभी यहाँ पर क्या है कि मान लो कि अगर आपको अभी बाय से मतलब ये आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि कहाँ से मेरे को रिवर्सल प्लान करना चाहिए, कहाँ पे हमें लॉन्ग साइड ये सब आपको मैं सिर्फ लेवल्स यहाँ पर ड्रॉ करके दे देता हूँ, आपको समझ में आ जाना चाहिए मेरे ख्याल से कि ये हमारा कोई रिवर्सल पॉइंट रह सकता है। मतलब वो आप मतलब क्या कहते हैं इसको, मैं चलो हॉरिजॉन्टल लाइन बना के आपको, चलिए ये भी सही है। यहाँ पर आप मतलब फिब रिट्रेसमेंट भी बना के चल सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर अगर एक बार मैं और कंफर्मेशन आपको दे दूँ तो 50% मतलब ये जो जोन यहाँ पर बन रहा है ये सही बराबर ही है। तो समझ लो ना आप अपने हिसाब से भी अभी आपको वो विजुअलाइज यहाँ पर करना है कि कहाँ से हम रिवर्सल ढूंढ सकते हैं, कौन सा हमारा ब्रेकआउट पॉइंट यहाँ पर रहेगा, कहाँ पे हमें वो लेके चल सकते हैं। बाय साइज कॉल मतलब अभी मार्केट कहाँ पे ओपन होता है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो ये समझ गए ना आप। तो लेवल्स यहाँ पर सिंपली मैं ड्रॉ करके आपको दे देता हूँ। बाकी टारगेट आप अपने हिसाब से मतलब प्लानिंग आपको कैसे करना है वो आपको थोड़ा सा यहाँ पर प्रैक्टिस करना रहेगा, समझ रहे हो ना। प्रैक्टिस में कुछ नहीं है, विजुअलाइज करो। यहाँ पर अगर आपको ये समझ में नहीं आता, लाइन चार्ट में आप इसको कन्वर्ट कर दो। मैंने आपको कहा है कि ये कोई भी पेन मतलब टूल यहाँ से उठा लो, मार्केट यहाँ से मतलब ये ऊपर जा रहा है, यहाँ से अभी नेक्स्ट मूव क्या होना चाहिए, ऐसे ऐसे ऐसे, फिर यहाँ से हो सकता है, यहाँ से ये भी हो सकता है, या तो फिर यहाँ से ये ये भी हो सकता है, कुछ भी यहाँ पर बन सकता है। तो आपको विजुअलाइज करना है, तब जाके आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे को इस पॉइंट पे रिवर्सल ढूंढना है, यहाँ से इस पॉइंट से मैं रिवर्सल ढूंढ सकता हूँ, ये पॉइंट हमारा ब्रेकआउट पॉइंट रहेगा, ये पॉइंट हमारा ब्रेकडाउन पॉइंट रहेगा। तब जाके आपको ये समझ में आए आएगा कि यहाँ पर मतलब जो आपको ज़्यादा मतलब वो फलाना ढिमकाना ये फलाना डेटा वो डेटा दिखा के आपको मतलब ज़्यादा मार्केट को हार्ड यहाँ पर कर देते हैं, जो मतलब बैठे बड़े बड़े सब्सक्राइबर बड़े व्यूज़ लेके यहाँ पर मतलब जानबूझ के मार्केट को हार्ड करते हैं कि मतलब बंदा हमारा वीडियो छोड़ के कहीं और नहीं जाना चाहिए, है ना। और मतलब क्या है, एक और इम्प्रेशन भी, मतलब मान लो कि कोई आ, ये फलाना ढिंकाना ये अलग अलग आपको डेटा दिखाएगा तो मतलब कोई और सोचेगा अरे बाप रे ये क्या क्या दिखा रहा है, मतलब इसके पास नॉलेज बहुत ही अच्छा है, परंतु ऐसा कुछ नहीं, मार्केट में कुछ नहीं है। आपका माइंडसेट, साइकोलॉजी माइंडसेट पे आधारित रहता है। और दूसरा स्ट्रक्चर आप देखो, सपोर्ट रेसिस्टेंस नॉर्मली सब और कुछ नहीं है, क्योंकि मार्केट को कौन चला रहा है, हम ही लोग चला रहे हैं यहाँ पर, मतलब इंसान नहीं तो मार्केट चला रहा है, है ना। तो मार्केट यहाँ पर मतलब लोग सोचेगा क्या स्ट्रक्चर उसने सीखा ही क्या है, मतलब मार्केट में और क्या है, और कोई खुफिया पुस्तकें तो है नहीं, ऐसी कोई थियरी तो है नहीं कि मतलब कि, कि किसी खास लोगों के पास ही होगी और हमको ये पता नहीं होगा। ये सब इसी बेस पे तो सब चल रहे हैं, मतलब समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो ये रहेगा यहाँ पर। तो अभी मेरे ख्याल से यहाँ पर हमारा यहाँ पर हो गया आज का कि जो भी समझा रहा हूँ मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताओ कि आपको कहाँ पे दिक्कत हो रही है, तो मैं थोड़ा सा उसको और इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करूँगा। क्योंकि ये बात क्या है ना कि यहाँ पर मेरा समझाने का तरीका थोड़ा सा अलग है। मैं कोई प्रोफेशनल यहाँ पर यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं एक नॉर्मल सा आपकी तरह छोटा सा कैपिटल लेके मैं यहाँ पर बैठा हूँ मार्केट में। परंतु जो भी मैंने सीखा, जो भी मैंने यहाँ पर मार्केट में मतलब आ, वो कहते हैं ना तकलीफें, मतलब जो यहाँ पर मेरे को मुश्किल का सामना करना पड़ा है, और जो भी मतलब वो कहते हैं मार्केट में फ्रॉड ये वो सब मतलब गुम गुमराह करने की कोशिश, तो ये सबसे बचाने के लिए मतलब कि आप यूँ टेढ़े मेढ़े रास्ते पे ना जाओ और फालतू के कोई कोर्सेस बाय ना करो, जो कि आजकल लोग हर कोई मतलब कोर्स लेके बै, बैठा हुआ है। तो मतलब कोर्स बाय करने की ज़रूरत कुछ भी नहीं है, कोई भी ग्रुप ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सब कुछ यूट्यूब पे मिल जाएगा फ्री में। तो थोड़ी सी ढूंढने की ज़रूरत है, समझ रहे हो ना, ये है। तो बस अभी आज का वीडियो हम इधर ही ख़त्म करेंगे। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर दे, और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।